C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ।
ये है अध्याय पाँच। प्रश्नावली। पाँच दशमलव दो। किसी शहर के युवा व्यक्तियों के एक समूह का यह जानने के लिए एक सर्वे किया गया कि वे किस प्रकार का संगीत पसंद करते हैं। इनसे प्राप्त आंकड़ों को संलग्न पाई चार्ट में दर्शाया गया है। इस पाई चार्ट से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर एक पाई चार्ट बना है, जिसमें मनोरंजक 40 प्रतिशत है, लोक 30 प्रतिशत है, उपशास्त्रीय 20 प्रतिशत है, शास्त्रीय 10 प्रतिशत है। एक, यदि 20 व्यक्ति शास्त्रीय संगीत पसंद करते हैं तो कुल कितने युवा व्यक्तियों का सर्वे किया गया है? पृष्ठ संख्या सतासी। दो, किस प्रकार का संगीत सबसे अधिक व्यक्तियों द्वारा पसंद किया जाता है? दो, यदि कोई कैसेट कंपनी एक हज़ार सीडी बनाए तो वह प्रत्येक प्रकार की कितनी सीडी बनाएगी? दो, तीन सौ साठ व्यक्तियों के समूह से तीन ऋतुओं, वर्षा, सर्दी और गर्मी में से अपनी मनपसंद ऋतु के लिए मतदान करने को कहा गया। इनसे प्राप्त आंकड़ों को संलग्न चित्र में दर्शाया गया है। इस चित्र में दो स्तंभ हैं। पहला है ऋतु, दूसरा है मतों की संख्या। ग्रीष्म नब्बे, वर्षा 120, शीत 150। एक, किस ऋतु को सबसे अधिक मत मिले? दो, प्रत्येक त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण ज्ञात कीजिए। तीन, इस सूचना को दर्शाने के लिए एक पाई चार्ट खींचिए। तीन, निम्नलिखित सूचना को दर्शाने वाला एक पाई चार्ट खींचिए। यह सारणी व्यक्तियों के एक समूह द्वारा पसंद किए जाने वाले रंगों को दर्शाती है।
यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो स्तंभ हैं। पहला रंग, दूसरा व्यक्तियों की संख्या। नीला 18, हरा 9, लाल 6, पीला 3, योग 36। प्रत्येक त्रिज्यखंड का आनुपातिक भाग ज्ञात कीजिए। उदाहरणार्थ, नीला 18 बटा छत्तीस बराबर एक बटा दो है, हरा नौ बटा छत्तीस बराबर है एक बटा चार इत्यादि। इसे प्रयोग करते हुए संगत कोण ज्ञात कीजिए। चार, संलग्न पाई चार्ट एक विद्यार्थी द्वारा किसी परीक्षा में हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में प्राप्त किए गए अंकों को दर्शाता है। यदि उस विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए कुल अंक 540 थे तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, किस विषय में उस विद्यार्थी ने 105 अंक प्राप्त किए? संकेत 540 अंकों के लिए केंद्रीय कोण 360 डिग्री है, अतः 105 अंकों के लिए केंद्रीय कोण क्या होगा? दो, उस विद्यार्थी ने गणित में हिंदी से कितने अधिक तक अंक प्राप्त किए? तीन, जांच कीजिए कि क्या सामाजिक विज्ञान और गणित में प्राप्त किए गए अंकों का योग विज्ञान और हिंदी में प्राप्त किए गए अंकों के योग से अधिक है। संकेत केवल केंद्रीय कोणों पर ध्यान दीजिए। यहाँ पर एक पाई चार्ट बना है जिसमें गणित 90 डिग्री है, अंग्रेजी 55 डिग्री, हिंदी 70 डिग्री, विज्ञान 80 डिग्री, सामाजिक अध्ययन 65 डिग्री है। पाँच, किसी छात्रावास में विभिन्न भाषाएं बोलने वाले विद्यार्थियों की संख्या नीचे दी गई है। इन आंकड़ों को एक पाई चार्ट द्वारा प्रदर्शित कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है जिसमें दो पंक्तियां हैं। पहली पंक्ति में भाषा और दूसरी पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या लिखी है। हिंदी 40, अंग्रेजी 12, मराठी 9, तमिल 7, बंगाली 4, योग बहत्तर।
पृष्ठ संख्या अठासी। पाँच दशमलव पाँच संयोग और प्रायिकता। कभी-कभी ऐसा होता है कि वर्षा ऋतु में हम प्रत्येक दिन बरसाती लेकर बाहर निकलते हैं और कई दिनों तक कोई वर्षा नहीं होती है, परंतु संयोग से एक दिन आप बरसाती ले जाना भूल जाते हैं और उसी दिन भारी वर्षा हो जाती है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि एक विद्यार्थी एक टेस्ट के लिए पाँच में से चार अध्याय अच्छी प्रकार से तैयार कर लेता है, परंतु एक बड़ा प्रश्न उस अध्याय में से पूछ लिया जाता है जिसे उसने अच्छी प्रकार से तैयार नहीं किया था। प्रत्येक व्यक्ति जानता है कि एक विशेष रेलगाड़ी सही समय से चलती है, परंतु जिस दिन आप सही समय पर पहुँचते हैं उसी दिन वो देरी से आती है। यहाँ पर एक व्यक्ति का चित्र दिया हुआ है। यह व्यक्ति बारिश में फंसा है और कह रहा है, ओह मेरी बरसाती। आपको उपरोक्त प्रकार की अनेक स्थितियों का सामना करना पड़ता है जहाँ आप संयोग यानी चांस का सहारा लेकर कार्य करना चाहते हैं, परंतु वह उस प्रकार से नहीं होता जैसा आप चाहते हैं। क्या आप ऐसे कुछ और उदाहरण दे सकते हैं? ये ऐसे उदाहरण हैं जहाँ किसी बात के होने या ना होने का संयोग बराबर यानी समान नहीं है। एक रेलगाड़ी के समय पर आने या ना आने के संयोग बराबर नहीं है। जब आप कोई टिकट खरीदते हैं और यदि वह प्रतीक्षा सूची में है तो आप निश्चय ही संयोग का सहारा लेते हैं। आप यह आशा करते हैं कि जब आप यात्रा करेंगे तब संभवतः इस टिकट पर आपकी सीट आरक्षित हो जाएगी। यहाँ हम कुछ ऐसे प्रयोगों या एक्सपेरिमेंट्स पर विचार करेंगे जिनमें परिणामों के घटित होने के संयोग बराबर हैं। पाँच दशमलव पाँच दशमलव एक कोई परिणाम प्राप्त करना। आपने संभवतः यह देखा होगा कि एक क्रिकेट मैच के प्रारंभ होने से पहले दोनों टीमों के कप्तान बाहर जाकर यह निर्णय करने के लिए सिक्का यानी कॉइन उछालते यानी टॉस करते हैं कि कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी।
जब एक सिक्के को उछाला जाता है तो आपको क्या संभव परिणाम प्राप्त होते हैं? निसंदेह, चित, हेड या पट, टेल। कल्पना कीजिए कि आप एक टीम के कप्तान हैं और आपका मित्र दूसरी टीम का कप्तान है। आप एक सिक्का उछालते हैं और अपने मित्र से चित या पट बोलने को कहते हैं। क्या आप इस उछाल के परिणाम पर कोई नियंत्रण कर सकते हैं? क्या आपको चित प्राप्त हो सकता है यदि आप ऐसा चाहते हैं? अथवा क्या आपको पट प्राप्त हो सकता है यदि आप ऐसा चाहते हैं? नहीं, ऐसा संभव नहीं है। इस प्रकार का प्रयोग एक यादृच्छ या यादृच्छिक प्रयोग यानी रैंडम एक्सपेरिमेंट कहलाता है। चित और पट इस प्रयोग के दो परिणाम यानी आउटकम्स हैं। प्रयास कीजिए। एक, यदि आप एक स्कूटर चलाना प्रारंभ करें तो संभव परिणाम क्या हैं? दो, जब एक पासे यानी डाई को फेंका जाता है तो संभव छह परिणाम क्या हैं? पृष्ठ संख्या नवासी। तीन, जब आप पहिए को घुमाएँगे तो संभावित परिणाम क्या होंगे? आकृति पांच दशमलव नौ। इनकी सूची बनाइए। यहाँ परिणाम का अर्थ है कि वह त्रिज्य खंड जहाँ पर सूचक पॉइंटर घुमाने पर रुकेगा। आकृति पांच दशमलव नौ। यहाँ पर एक वृत्त को तीन भागों में बांटा गया है, ए बी सी। सुई ए की ओर इशारा कर रही है। चार, आपके पास एक थैला है और उसमें भिन्न भिन्न रंगों की पाँच एक जैसी गेंदें हैं। आकृति पांच दशमलव एक शून्य। आप बिना देखे इसमें से एक गेंद निकालते हैं। प्राप्त होने वाले परिणामों को लिखिए। आकृति पांच दशमलव एक शून्य। यहाँ पर एक थैले के अंदर कुछ गेंदें हैं। डब्ल्यू, बी और जी तीन काली गेंदें हैं। आर और वाई तीन सफेद गेंदें हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक पासे को फेंकने पर एक, क्या पहले खिलाड़ी के छह प्राप्त करने का संयोग अधिक है?
दो, क्या उसके बाद खेलने वाले खिलाड़ी के छह प्राप्त करने का संयोग कम है? मान लीजिए कि दूसरा खिलाड़ी छह प्राप्त कर लेता है। क्या इसका अर्थ यह है कि तीसरे खिलाड़ी द्वारा छह प्राप्त करने का कोई संयोग नहीं है? पाँच दशमलव पाँच दशमलव दो सम संभावित परिणाम। एक सिक्के को अनेक बार उछाला जाता है तथा जितनी बार चित या पट आते हैं, उन्हें लिख लिया जाता है। आइए अपनी परिणाम शीट यानी तालिका को देखें, जहाँ हम उछालों की संख्या में वृद्धि करते जा रहे हैं। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में पाँच स्तंभ हैं। उछालों की संख्या, मिलान चिन्ह या एच, चितों की संख्या, मिलान चिन्ह या टी, पटों की संख्या। पहली पंक्ति, पचास। पाँच बार चार खड़ी रेखाओं पर तिरछी रेखा, दो खड़ी रेखाएँ, सत्ताईस। चार बार चार खड़ी रेखाओं पर तिरछी रेखा, तीन खड़ी रेखाएँ, तेईस। पंक्ति दो, साठ। पाँच बार चार खड़ी रेखाओं पर तिरछी रेखा, तीन खड़ी रेखाएँ, अट्ठाईस। छह बार चार खड़ी रेखाओं पर तिरछी रेखा, दो खड़ी रेखाएँ, बत्तीस। पंक्ति तीन, सत्तर, रिक्त स्थान, तैंतीस, रिक्त स्थान, सैंतीस। पंक्ति चार, अस्सी, रिक्त स्थान, अड़तीस, रिक्त स्थान, बयालीस। पंक्ति पाँच, नब्बे, रिक्त स्थान, चौवालीस, रिक्त स्थान, छियालीस। पंक्ति छः, सौ, रिक्त स्थान, अड़तालीस, रिक्त स्थान, बावन। ध्यान दीजिए कि जब आप उछालों की संख्या अधिकाधिक बढ़ाते जाते हैं, तब चितों की संख्या और पटों की संख्या परस्पर अधिकाधिक निकट आते जाते हैं। पृष्ठ संख्या नब्बे।
ऐसा ही एक पासे के साथ भी हो सकता है जब उसे एक बड़ी संख्या में फेंका जाता है। छह परिणामों में से प्रत्येक की संख्या परस्पर लगभग बराबर हो जाती है। ऐसी स्थितियों में हम कह सकते हैं कि प्रयोग के विभिन्न परिणाम समसंभावित या संप्रायिक यानी इक्वली लाइकली हैं। इसका अर्थ यह है कि सभी में से प्रत्येक परिणाम के आने का संयोग यानी चांस एक ही है। यहाँ पर एक सिक्का बना है जो कह रहा है, मैं इस प्रकार गिर सकता था या खो सकता था। एक पासा कह रहा है, मैं इस दीवार के सहारे इस प्रकार गिर सकता था। इसके बाद दोनों कह रहे हैं, चिंता मत कीजिए, ऐसी स्थितियों पर विचार नहीं किया जाएगा क्योंकि इनकी संभावना बहुत कम है। पांच दशमलव पांच दशमलव तीन संयोग को प्रायिकता से जोड़ना। एक सिक्के को एक बार उछालने के प्रयोग पर विचार कीजिए। परिणाम क्या है? यहाँ केवल दो परिणाम हैं, चित या पट। दोनों ही परिणाम संप्रायिक यानी इक्वली लाइकली हैं। एक चित प्राप्त करने की संभावना दो परिणामों में से एक अर्थात एक बटा दो है। दूसरे शब्दों में हम कहते हैं कि एक चित प्राप्त करने की प्रायिकता यानी प्रोबेबिलिटी बराबर एक बटा दो है। एक पट प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? अब एक पासे को फेंकने के उदाहरण पर विचार कीजिए जिसके फलकों यानी फेसेस पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह एक फलक पर एक संख्या अंकित है। यदि आप इसे एक बार फेंकें तो परिणाम क्या प्राप्त होंगे? परिणाम है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। इस प्रकार यहाँ छह संप्रायिक परिणाम हैं। परिणाम दो प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? यह प्रायिकता है एक बटा छह। दो देने वाले परिणामों की संख्या एक है, संप्रायिक परिणामों की संख्या छह है। संख्या पांच प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? संख्या सात प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? एक से छह तक की संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है?
पाँच दशमलव पाँच दशमलव चार घटनाओं के रूप में परिणाम। एक प्रयोग के प्रत्येक परिणाम या परिणामों के संग्रह से एक घटना यानी इवेंट बनती है। उदाहरणार्थ, एक सिक्के को उछालने के प्रयोग में एक चित प्राप्त करना एक घटना है तथा एक पट प्राप्त करना भी एक घटना है। एक पासे को फेंकने की स्थिति में परिणामों एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह में से प्रत्येक परिणाम प्राप्त करना एक घटना है। पृष्ठ संख्या इक्यानवे। क्या एक सम संख्या प्राप्त करना एक घटना है? क्योंकि एक सम संख्या दो, चार या छह हो सकती है, इसलिए एक सम संख्या प्राप्त करना भी एक घटना है। एक सम संख्या प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होगी? यह है तीन बटा छह, तीन उन परिणामों की संख्या जो घटना बनाते हैं, छह प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या। उदाहरण तीन, एक थैले में चार लाल गेंदें और दो पीली गेंदें हैं। ये गेंदें रंग के अतिरिक्त सभी प्रकार से एक जैसी अर्थात सर्वसम यानी आइडेंटिकल हैं। थैले के अंदर से बिना देखे एक गेंद निकाली जाती है। एक लाल गेंद प्राप्त करने की क्या प्रायिकता है? क्या यह एक पीली गेंद प्राप्त करने की प्रायिकता से अधिक है या कम? हल, यहाँ घटना के कुल चार जमा दो बराबर है छह परिणाम हैं। लाल गेंद प्राप्त करने के लिए चार परिणाम हैं। क्यों? अतः लाल गेंद प्राप्त करने की प्रायिकता चार बटा छह बराबर दो बटा तीन है। इसी प्रकार पीली गेंद प्राप्त करने की प्रायिकता दो बटा छह बराबर एक बटा तीन है। क्यों? अतः लाल गेंद प्राप्त करने की प्रायिकता पीली गेंद प्राप्त करने की प्रायिकता से अधिक है। प्रयास कीजिए। एक, मान लीजिए कि आप पहिए को घुमाते हैं। आकृति पाँच दशमलव एक एक। यहाँ पर एक पहिया बना है और साथ में एक सुई बनी है। सुई जी की ओर इशारा कर रही है। इस पहिए में और भी अक्षर लिखे हैं। R G G G R G R G एक, इस पहिए पर एक हरा त्रिज्य खंड प्राप्त करने के परिणामों की संख्या और हरा त्रिज्य खंड प्राप्त न होने के परिणामों की संख्या लिखिए। दो, एक हरा त्रिज्य खंड प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तीन, एक हरा त्रिज्य खंड प्राप्त न होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। पाँच दशमलव पाँच दशमलव पाँच, वास्तविक जीवन से संबंधित संयोग और प्रायिकता। हमने उस संयोग की बात की थी जिसमें केवल उसी दिन वर्षा हुई जब हम बरसाती लेकर नहीं चले थे। आप प्रायिकता के पदों में संयोग के बारे में क्या कह सकते थे? क्या यह वर्षा ऋतु में दस दिन में एक दिन हो सकता था? तब वर्षा होने की प्रायिकता एक बटा दस है। वर्षा न होने की प्रायिकता नौ बटा दस है। यह कल्पना करते हुए कि किसी दिन वर्षा होना या न होना समसंभावित या संप्रायिक है, वास्तविक जीवन की विभिन्न स्थितियों में प्रायिकता का प्रयोग किया जाता है। एक एक बड़े समूह के अभिलक्षणों या विशेषताओं को उस समूह के एक छोटे भाग का प्रयोग करते हुए ज्ञात करना। उदाहरणार्थ, चुनाव के समय एग्जिट पोल किया जाता है। इसमें संपूर्ण क्षेत्र में बंटित केंद्रों में से यादृच्छ रूप से बिना किसी पूर्वाग्रह के कुछ केंद्र चुनकर मतदान करके आने वाले व्यक्तियों से यह पूछा जाता है कि उन्होंने किसे मत दिया है। इससे प्रत्येक प्रत्याशी के जीतने की संभावना का अनुमान लग जाता है तथा इसी आधार पर प्रागुक्तियाँ यानी भविष्यवाणियाँ की जाती हैं। दो, मौसम विभाग बीते हुए अनेक वर्षों के आंकड़ों की प्रवृत्तियों को देखकर मौसम के बारे में भविष्यवाणी यानी प्रागुक्तियाँ करता है। प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन। एक, इन प्रयोगों में आप जो परिणाम देख सकते हैं उन्हें लिखिए। ए, पहिए को घुमाना। बी, दो सिक्कों को एक साथ उछालना। यहाँ पर एक वृत्त बना है जिसे पाँच भागों में बांटा गया है। ये भाग हैं B C D A A. सुई बी की ओर इशारा कर रही है। दो, जब एक पासे को फेंका जाता है तब निम्नलिखित प्रत्येक घटना से प्राप्त होने वाले परिणामों को लिखिए। एक, ए, एक अभाज्य संख्या। बी, एक अभाज्य संख्या नहीं।
दो, ए, पाँच से बड़ी एक संख्या, बी, पाँच से बड़ी संख्या नहीं। तीन, ज्ञात कीजिए। ए, प्रश्न एक ए में सूचक के डी पर रुकने की प्रायिकता। बी, अच्छी प्रकार से फेंटी हुई बावन ताशों की एक गड्डी में से एक इक्का प्राप्त करने की प्रायिकता। सी, एक लाल सेब प्राप्त करने की प्रायिकता दी हुई आकृति से देखिए। इस आकृति में एक वृत्त के अंदर सात सेब हैं। इसमें से चार सेब लाल रंग के हैं और तीन सेब हरे रंग के हैं। चार, दस पृथक पर्चियों पर एक से दस तक संख्याएँ लिखी हुई हैं। एक पर्ची पर एक संख्या। उन्हें एक बक्से में रखकर अच्छी प्रकार से मिला दिया जाता है। बक्से के अंदर से बिना देखे एक पर्ची निकाली जाती है। निम्नलिखित की प्रायिकता क्या है? एक, संख्या छह प्राप्त करना। दो, छह से छोटी एक संख्या प्राप्त करना। तीन, छह से बड़ी एक संख्या प्राप्त करना। चार, एक अंक की एक संख्या प्राप्त करना। पृष्ठ संख्या तिरानवे। पाँच, यदि आपके पास तीन हरे त्रिज्यखंड, एक नीला त्रिज्यखंड और एक लाल त्रिज्यखंड वाला एक घूमने वाला पहिया है तो एक हरा त्रिज्यखंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? ऐसा त्रिज्यखंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है जो नीला ना हो? छह, प्रश्न दो में दी हुई घटनाओं की प्रायिकताएँ ज्ञात कीजिए। हमने क्या चर्चा की? एक, हमारे पास अधिकतर उपलब्ध आंकड़े जो असंगठित रूप में होते हैं, जिन्हें यथाप्राप्त आंकड़े कहा जाता है। दो, किन्हीं भी आंकड़ों से अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकालने के लिए हमें उन्हें क्रमबद्ध रूप में संगठित करने की आवश्यकता पड़ती है। तीन, बारंबारता वह संख्या दर्शाती है जितनी बार कोई एक विशिष्ट प्रविष्टि आंकड़ों में आती है। चार, यथाप्राप्त आंकड़ों के समूह बनाए जा सकते हैं और उन्हें एक क्रमबद्ध प्रकार से वर्गीकृत बारंबारता बंटन के रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है।
पाँच, वर्गीकृत आंकड़ों को आयत चित्र का प्रयोग करते हुए प्रदर्शित किया जा सकता है। आयत चित्र एक प्रकार का दंड आलेख है जिसमें क्षैतिज अक्ष पर वर्ग अंतरालों को दर्शाया जाता है तथा दंडों की लंबाइयाँ वर्ग अंतरालों की बारंबारताएँ दर्शाती हैं। साथ ही दंडों के बीच में कोई रिक्तता नहीं होती क्योंकि वर्ग अंतरालों के बीच में कोई रिक्तता नहीं है। छह, आंकड़ों को वृत्त आलेख या पाई चार्ट का प्रयोग करके भी प्रस्तुत किया जा सकता है। एक वृत्त आलेख एक संपूर्ण और उसके भागों में संबंध को दर्शाता है। सात, कुछ ऐसे प्रयोग होते हैं जिनमें परिणामों के आने के संयोग बराबर होते हैं। आठ, एक यादृच्छ प्रयोग वह प्रयोग है जिसमें परिणामों की ठीक-ठीक प्रागुक्ति यानी भविष्यवाणी पहले से नहीं की जा सकती है। नौ, किसी प्रयोग के परिणाम समसंभावित या समप्रायिक कहलाते हैं यदि उनके आने के संयोग बराबर हों। दस, एक घटना की प्रायिकता बराबर है घटना को बनाने वाले परिणामों की संख्या बटा प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या, जब परिणाम संप्रायिक हैं। ग्यारह, किसी प्रयोग के एक या अधिक परिणामों से एक घटना बनती है। बारह, संयोग और प्रायिकता वास्तविक जीवन से संबंधित हैं। पृष्ठ संख्या चौरानवे। नोट, इसके नीचे एक खाली पृष्ठ दिया गया है। यह पाठ यहीं समाप्त होता है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.